नमस्कार सभी को, मेरा नाम अनुज है। I hope आप सभी अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई ढंग से कर रहे होंगे। तो बेटा ये आपका जो है तीनों जो जितनी जितनी भी शिफ्ट आज कंडक्ट हुई है उनका जो एनालिसिस है, मैं सभी क्वेश्चंस यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ। तो आपका आज पेपर है, बहुत अच्छा रहा है। हालांकि मैं अभी गाँव में हूँ, लेकिन आप लोगों का जोश देखते हुए मैं वीडियो बनाने को अपने आप से अपने आप से रोक नहीं पाया। चलिए देखते हैं आज के क्वेश्चंस। यहाँ पर आपको तीनों शिफ्ट के क्वेश्चंस मिलने वाले हैं और यहाँ पर पीटीएस वाला जो हमारा सेशन था और प्लस जो हमने डोज वाले सेशन जो आपको कराए थे, वोकेबलरी डोज वाले और ग्रामर डोज के भी थे, वहाँ से डायरेक्ट आपको क्वेश्चन देखने को मिले हैं आपके एग्जाम में। ठीक है, तो यहाँ पर कुछ वोकेबलरी है, मैं बताता चलूँगा कि ये कौन सा पीटीएस है, आप वहाँ पर सीधा जाकर मैच भी कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्या है, एंटोनियम पूछा था एडवर्सिटी का। तो एडवर्सिटी मतलब क्या होता है, सीधा सीधा आप देख लेना, ये आपको हमारे डोज वाले सेशन में प्लस आपको ये पीटीएस वाले पीटीएस जो हमने कंडक्ट कराया था उसमें भी आपको मिल जाएगा। एडवर्सिटी मतलब होता है मिसफॉर्च्यून, यानी एक तरीके से आप कह सकते हैं बदकिस्मती की सेंस में हम एडवर्सिटी को यूज़ करते हैं। तो आपका इससे एंटोनियम पूछा था, तो कोई इससे रिलेटेड आपको ऑप्शन वहाँ पे दिया होगा। ठीक है, अब यहाँ पे क्वेश्चन, ये क्वेश्चन या इस स्पेलिंग यहाँ पर स्टूडेंट ने शायद गलत लिख रखी है। तो क्वेश्चन मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है सावधान हो जाना। क्या मतलब होता है इसका, सावधान हो जाना। तो क्या होता है, देखिए आपने देखा होगा कि जब आप कोई जब गुजरते हैं तो वहाँ पर आप खंबे, बिजली के खंबे देखते हैं, तो वहाँ पर लिखा होता है क्वेश्चन, उसका मतलब क्या होता है, सावधान हो जाना। और वहाँ पर कुछ वो एक तरीके से हड्डी का ऐसे गोल सा साइन बना होता है, तो वहीं से आप थोड़ा सा रिलेट करके चीज़ों को कर सकते हैं। वहाँ पर लिखा होता है क्वेश्चन, तो क्वेश्चन मतलब क्या होता है, सावधान हो जाना। तो इसका सिनोनिम आपसे पूछा था, तो वहाँ पर पता नहीं क्या ऑप्शन दिया होगा, जो भी था आपने वहाँ पर टिक कर दिया होगा। तो अब देखते हैं अगला। अच्छा, यहाँ पर आपको थोड़ा सा शोर वगैरह यहाँ पर आ सकता है, तो उसे थोड़ा सा मैनेज कर लीजिएगा क्योंकि मैं घर में हूँ। ठीक है, चलो देख लेते हैं। तो क्या है ये क्वेश्चन अगला आपका यहाँ पे है, एडवर्सिटी बता रखा है स्टूडेंट ने, क्वेश्चन क्वेश्चन मैंने डिस्कस कर दिया। तो वॉइस एंड नरेशन बहुत ईजी था, मैंने आपको बता दिया था कि वॉइस और नरेशन को कैसे आपको ऑप्शन एलिमिनेशन से यूज़ करना है। चार ऑप्शन आपको दिए जाते हैं, वहाँ पर आपको क्या है, मेन मेन जो कंडीशन है दोनों ही में क्या है, आपको हेल्पिंग वर्ब से वहाँ पर खेलना होता है। ठीक है, मेनली एक्टिव पैसिव में तो आप हेल्पिंग वर्ब से पूरा देख सकते हैं, पूरा एलिमिनेशन यूज़ कर सकते हैं। बाकी नरेशन में क्या है, चीज़ें होती हैं जैसे आपको आप नाव को then में चेंज करते हैं, अगर बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो क्या है आपको फटाफट एलिमिनेशन में हेल्प करती हैं। आगे कंप्लेंट का मीनिंग पूछा था पैसेज में, तो कंप्लेंट तो इसमें कुछ बताने वाला है ही नहीं, सभी को पता है कंप्लेंट मतलब क्या होता है। अगला, I never meet since dash her, ऐसा कुछ था, ऐसा कुछ क्वेश्चन इस फिल इन the blanks पूछा गया था, स्टूडेंट बता रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए बेटा पीटीएस का जो है, पीटीएस वाला जो सेशन है और प्लस जो डोज वाले सेशन है, वहाँ से आपको डायरेक्ट यहाँ पर क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। और आप देखेंगे कि सेशन जो है हमने ज़्यादा दिन नहीं चलाया है, मुश्किल से आपको जो डोज वाली क्लासेस हैं वो 10 से 12 क्लासेस आपको मिल मिली होंगी। 12 क्लासेस में ही क्या है इतना सारा कवर हो जा रहा है। तो अब सोचो अगर हम एक महीना आपको पढ़ाते तो शायद पूरा पेपर ही लीक कर देते। ठीक है, तो आप इतना पढ़ के चलिएगा, डोज को जो है आपने कुछ भी अब तक पढ़ रखा है, लेकिन जो आप डोज वाले सेशन देखेंगे तो उसमें अगर आप सारे देखेंगे, मान लिया आपको कल कल एग्जाम है तो कल सेकंड शिफ्ट में आपका एग्जाम है, तो सारे देखेंगे मुश्किल से दो से ढाई घंटे लगेंगे। मैं आपको जीके में भी सजेस्ट करूँगा, ठीक है, जीके में भी आपको मैं सजेस्ट करूंगा कि आप ये डोज वाले सेशन ज़रूर देखे जाएं। बाकी पीटीएस थोड़ा सा बड़ा है तो वो तो एक तरीके से सदाबहार है ही, वहाँ से तो सारे क्वेश्चन आ ही रहे हैं। देखो जो आपका डोज वाला जो हमारा सेशन था उसमें क्या है, पीटीएस जो है थोड़ा एलोब्रेशन इसमें हो जाएगा, यानी इसमें क्या है यहाँ पर हमने क्या है कि वो कोई भी कसर यहाँ पर नहीं छोड़ी है पीटीएस में कि कहीं से भी क्वेश्चन छूट जाए। लेकिन डोज में क्या है, यहाँ पर हमने वो चीज़ अपनी कराई है जो मतलब स्पेकुलेशन हमने किया था कि यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो आपको देखने को मिलेगा कि जितने क्वेश्चन डोज में होंगे वो आपको पीटीएस में तो ज़रूर मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। तो ये सिचुएशन यहाँ पर बनी है। चलिए देख लेते हैं आगे क्या है। नॉन वर्बल के दो क्वेश्चन सेम थे आपके। अच्छा देखिए यहाँ पर बड़ी मतलब एक अचंभित बात करने वाली बात है कि पीटीएस में जो है नॉन वर्बल वो सीधा जो है एग्जाम में आकर रिपीट हो रहा है, ठीक है। और एग्जाम में हमें तो ऐसा फील हो रहा है कि जो एग्जामिनर है वो पीटीएस या फिर जो है आपका उस वहीं से बना रहा है एग्जाम पीटीएस और डोज से। चलो देख लेते हैं सर, 18 जुलाई पर ज़्यादा फोकस करें और पीडीएफ। चलो ये मतलब ये कह रहे हैं कि बेटा फोकस तो रहेगा, 18 तारीख 17 तारीख तक आपको पूरा एनालिसिस मिलेगा, टेंशन ना लो, 17 18 तारीख तक। आगे देखते हैं, सीरीज बता रहे हैं स्टूडेंट। आगे पूछा था, देखो अभी सर सेकंड शिफ्ट का है, सर मेरा एच शिफ्ट में था सिनोनिम कॉन्सिक्वेंस। कॉन्सिक्वेंस इतना आसान वर्ड है, बार बार मैं तो आपको जब सर भी समझाते हैं तो मैं भी समझाता हूँ चीज़ें, तो मैं कहता हूँ कि उसके कॉन्सिक्वेंसेस बहुत बुरे बुरे होंगे या फिर आपकी लापरवाही के कॉन्सिक्वेंसेस बहुत बुरे होंगे। तो इसका बेसिकली आपको शायद ऑप्शन में दिया होगा, रिजल्ट इसका करेक्ट आंसर हो सकता है, ठीक है, रिजल्ट हो सकता है अगर ऑप्शन में दिया होगा। आगे देखते हैं। अच्छा आ, मैं आ, अभी कुछ स्क्रीनशॉट्स भी आपको दिखाऊंगा आगे, मतलब स्टूडेंट्स के जो रिव्यू है डायरेक्ट क्वेश्चन के। और अगर आप भी अपना रिव्यू भेज आ, मतलब मुझे भेजना चाहते हैं तो मेरी आप इंस्टाग्राम आईडी लिख सकते हैं, Anuj A N U J Anuj Arya 1185। यहाँ पर आप मुझे अपने रिव्यू भेज सकते हैं, आपके एग्जाम में कैसे कैसे क्वेश्चन आए थे वहाँ पर मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। आगे देखते हैं। बाकी यहाँ पर देखो फोन्ड के साथ आपसे प्रपोजिशन पूछा था, फोन के साथ जो प्रपोजिशन मैंने आपको ग्रामर डोज में भी करा रहा हूँ, आप कर, कराया है, ये आपको पीटीएस में तो क्या है बिल्कुल मिल जाएगा। अच्छा अब ये प्रूफ प्रूफ वाला नहीं खेलना है, हमें प्रूफ नहीं दिखाना है, आप सीधा जाओ पीटीएस को पढ़ो, वहाँ पर देखो आपको बिल्कुल आराम से क्या है इसके प्रूफ देखने को आराम से बिल्कुल मिल जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए प्रूफ वगैरह का कुछ ऐसा रखा नहीं है हमने कि आपको प्रूफ दिखाते फिर मतलब इतने क्वेश्चंस लग रहे हैं। और अब तो अब हमें खुद अंदर से ये चीज़ फीलिंग आ रही है कि हम आपको प्रूफ दिखाएंगे, ये सब चीज़ें दिखाएंगे, तो थोड़ा मतलब एग्जाग्रेट चीज़ें लगती हैं कि बढ़ा चढ़ा के अपनी तारीफ कर रहे हैं। तो इसलिए प्रूफ दिखाने में फ़ोन का डायरेक्ट आपको प्रपोजिशन वाला देखना, वहाँ पर आपको मैंने कुछ प्रपोजिशन दी दी थी पीटीएस वाले उसमें, तो डायरेक्ट मिल जाएगा। अब आते हैं यहाँ पर क्या है, डाउटफुल आपका जो है एंटोनियम आया डाउटफुल का। तो डाउटफुल का मैंने आपको इसके लिए एक वर्ड भी पढ़ाया था, डब्बी हो सकता है अगली शिफ्ट में किसी में आ जाए। डब्बी मतलब क्या होता है, डाउटफुल होता है, सभी को पता है। एक जंबल सेंटेंस से था इंग्लिश मॉडरेट मान लो, ठीक है। यहाँ पर रागा का है, परमार सर ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। बाकी सिनोनियम देखो यहाँ पर बता रहे हैं, डिवोशन का यहाँ पर सिनोनियम था, डिवोशन सभी को पता है डिवोशन क्या होता है, डाउटफुल। कॉन्जिक्यूटिव, अब यहाँ पर इसे नोट करके चलेगा। देखो एनालिसिस का ये फायदा है कि क्वेश्चन जो है रिपीट हो रहे हैं। देखो कॉन्जिक्यूटिव का मैंने देखा था कि ये शायद 12 या 13 तारीख को ये क्वेश्चन आया था। कॉन्जिक्यूटिव मतलब होता है, इसका मतलब होता है लगातार, किस चीज किस चीज़ को कंटिन्यूटी में होना होता है बेटा आपको कॉन्जिक्यूटिव। तो आपको इस चीज़ चीज़ के समझ समझ के चल सकते हैं कि क्वेश्चन जो है रिपीट हो रहे हैं, तो एनालिसिस का बहुत ज़्यादा यहाँ पर आपको फायदा होने वाला है। बाकी पेनफुल का क्या है, नाउन पूछा था मैंने आपको बताया, जितने भी F U L ended word होते हैं क्या होते हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में आप बताना कि F U L ended word क्या होता है, मैं पढ़ा चुका हूँ आपको। बाकी पेनफुल का नाउन हो जाएगा आपका पेन, जरूर ऑप्शन दिया होगा वहाँ पर, पेन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जेनरोसिटी की आपसे स्पेलिंग पूछी, डायरेक्ट पीटीएस से आपको मिली है।
अच्छा बहुत अचंभित करने वाली बात है कि देखो इडियम जो है, मैंने आपको इडियम पढ़ाया था इन वोग। इन वोग मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है इन फैशन। कोई चीज़ जो फैशन में होती है वो होता है वोग। और डायरेक्ट आप देख लेना, ये डोज वाले सेशन में आपको आराम से देखने को मिल जाएगा। कुछ ही मैंने पचास से पचपन ही वन वर्ड आपको दिए हैं, वो सॉरी इडियम दिए हैं, तो वहीं से आपको ये क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। यहाँ तक कि देखो सारे क्वेश्चन वोकैबलरी के बच्चे बड़े परेशान थे कि सर वोकैब का क्या होगा, तो वोकैब का ये होगा कि मैंने आपको डोज वाले सेशन और पीटीएस वाले सेशन दोनों देख लेना, डायरेक्ट वहीं से आपकी वोकैब देखने को मिल रही है। और वोकैब का एग्जाम में फंसवाना बहुत बड़ी बात होती है। अभी आज समझ सकते हैं कि वोकैब जो एक तरीके से सागर है, मतलब कि अब मीनिंग कितने याद कर लो है ना, पर लेकिन वो चीज़ें एग्जाम ओरिएंटेड कराना वो बहुत अलग चीज़ होती है। चलो देख लेते हैं अब क्या है। सर इंग्लिश में डाउटफुल, अपॉर्चुनिटी की स्पेलिंग आई थी, ठीक है, याद रखना अपॉर्चुनिटी की स्पेलिंग। अच्छा देखो ये the rich dash always not happy. अब आप मेरा एडजेक्टिव वाला सेशन देखेंगे, जब मैंने आपको एडजेक्टिव पढ़ाया था तो मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि बेटा जो आपका प्लूरल है, आप कभी भी एडजेक्टिव को प्लूरल नहीं बना सकते। मैंने कहा था जैसे कोई वर्ड होता है पुअर, ये क्या है हमारा एडजेक्टिव है, लेकिन आप इसे पुअर्स नहीं लिख सकते हैं, क्योंकि मैंने बताया था आपको कि एडजेक्टिव को प्लूरल, प्लूरल नहीं बनाया जाता। लेकिन कभी कभी क्या है, हम इसके साथ द आर्टिकल यूज़ कर देते हैं प्लस एडजेक्टिव लिख देते हैं, जैसे द रिच. तो यहाँ पर क्या है, मैं सभी जितने भी दुनिया में अमीर लोग हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ, या अगर मैं लिखूँ the poor, तो यहाँ पर क्या है, मैं सभी गरीब लोगों की यहाँ पर बात कर रहा हूँ। तो अगर आपको एडजेक्टिव को क्या है, आपको प्लूरल बनाना है तो उससे पहले आप आर्टिकल लगा सकते हो। और सिचुएशन में क्या है कि जिस एडजेक्टिव को आपने लिखा होगा वहाँ पर आप पूरे उस एडजेक्टिव की क्वालिटी को क्या है डिनोट कर रहे होंगे वहाँ पर। देख लेते हैं तो क्या है यहाँ पर, तो मैंने आपको बताया था कि अब अगर कोई चीज़ प्लूरल बनाई है, यानी एडजेक्टिव से पहले अगर आपने कोई आर्टिकल दा लगाया है और फिर आपने उसके बाद एडजेक्टिव लिखा है, तो उसके बाद क्या है आपकी हमेशा प्लूरल वर्ब आएगी, क्योंकि यहाँ पर जो सब्जेक्ट है ये आपका प्लूरल सब्जेक्ट बन गया है। तो यही चीज़ सेम आपको एग्जाम में देखने को मिले। दो बार मैंने ये चीज़ डिस्कस की है। ये जो क्वेश्चन है ना, ये क्वेश्चन मैंने आपको एज it is लिखवा करवाया था ग्रामर डोज में, उसके बाद जो है एडजेक्टिव वाला जब टॉपिक आया था वहाँ पे डिस्कस भी किया था। वो कैब ईजी थी, इनडायरेक्ट आप पूछा गया था। एक कंपैरेटिव डिग्री कंपैरेटिव ऑब्जेक्टिव मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ। रागा में सब आपका करवाया हुआ था, ठीक है। बाकी तो ये तो रोज ही मतलब ऐसे ऐसे मैसेज देख के तो मतलब ऐसा लगता है कि थक गए हैं बिल्कुल, मतलब कितना शेयर करें आप लोगों के साथ। बाकी देख लेते हैं आगे क्या है, आगे देख लेते हैं। Thank you so much, even a single question is related to your. अब देखिए यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर ये स्टूडेंट thank you बोल रहे हैं कि एक सिंगल क्वेश्चन भी नहीं था जो आपकी टेस्ट सीरीज से नहीं आया हो। डोज महा P D F and P T S enough, इतना कर लो सिलेक्शन पक्का। और thanks to Anuj sir also, बिल्कुल thanks. Okay आगे देख लेते हैं। चलिए अब यहाँ पर गोवा का सीन, अब यहाँ पर देखिए आपका थर्ड शिफ्ट का चल रहा है। फ्यूटाइल का क्या है पूछा आपसे, फ्यूटाइल का बेटा आपके से यहाँ पर सिनोनिम पूछा। ये क्वेश्चन भी आपका रिपीटेड है। कल जो है आपका क्वेश्चन आया था फ्यूटाइल, इसका मतलब क्या होता है, यूजलेस होता है, कोई चीज़ ट्राइबल होती है। इसके लिए एक इडियम भी, एक कहावत भी हम यूज़ करते हैं, वाइल्ड गूज चीज़, यानी किसी चीज़ का बिना मतलब किसी चीज़ में एफर्ट लगाना। अब देखो टिमिड, टिमिड और फ्यूटाइल दोनों ही क्या है आपका डोज से है, यानी डोज ने तो यहाँ पर मतलब तक डोज और पीटीएस से तो रोक कर रहे हैं बिल्कुल, ठीक है। तो क्या है देखो टिमिड मतलब क्या होता है, इस, इसकी, इसके लिए मैंने जब आपको वर्ड कराया था ना, ये मैंने ऑप्शन में रखा था और मैंने कहा था कि ये वर्ड ही, ये जो क्वेश्चन ही है मैं इस टिमिड, इस टिमिड की वजह से करा रहा हूँ ताकि आपको ये वर्ड याद हो जाए। तो टिमिड मतलब होता है डरपोक, इसका आपसे एंटोनियम पूछा था। चलो देख लेते हैं। अब यहाँ पर मैं कुछ रिव्यूज़ दिखाता हूँ अपने स्टूडेंट्स के। तो क्या कह रहा है भैया, आपकी जितनी तारीफ करूँ उतनी कम है, आप इंग्लिश वाली डोज से डायरेक्ट क्वेश्चन आए थे।
आ, ये आपने यहाँ पर इन्होंने रिव्यू दे रखा है। तो देखिए यहाँ पर मैं ये मोटिवेशन, आपका मोटिवेशन बढ़ाने के लिए मैं यहाँ पर जो है दिखा रहा हूँ, क्योंकि कुछ बच्चे डर रहे हैं कि सर ये जो क्वेश्चन अभी आपके डोज से आ रहे हैं या फिर पीटीएस से आ रहे हैं, ये आगे आएंगे नहीं आएंगे। तो बेटा अब तक तीन दिन का एग्जाम कंप्लीट हो चुका है और अब तक तो बेटा आने क्वेश्चन छूटे नहीं है, अभी तक लगातार आए रहे, आ रहे हैं और आगे भी आएंगे। आगे क्या क्या कह रहा है स्टूडेंट, आगे कहते हैं कि ये मेरा लास्ट चांस था, लेकिन अब मुझे लगता है कि मैं फाइनली सेलेक्ट हो जाऊँगा। अगेन thank you sir, मैं मेरा एग्जाम तेरह को थर्ड शिफ्ट में था, जीके एंड इंग्लिश क्वेश्चन सभी डोज और पीटीएस से थे, ठीक है। अब यहाँ पर देख लेते हैं आगे, आगे स्टूडेंट रिव्यू दे रहे हैं। सर पेपर का लेवल का, लेवल काफ़ी लो लगा आपकी वजह से। मैंने पूछा कितने आए, तो कहते हैं कि बीस जो हैं मैंने पूरे किए हैं। तो <laughs> मैंने कहा क्या बात गजब बेटा, मौज कर दी। तो वो ये मौज ही हो रही है बेटा जिन जिन हमसे हमसे जिन्होंने हमारे चैनल को जो है फॉलो किया है। आगे देखिए सर बहुत अच्छा किया है एग्जाम आपका, डोज से डायरेक्ट क्वेश्चन आए, लेकिन जो पढ़ा पढ़ा था लेकिन जो पढ़ा था आपके डोज में वो क्वेश्चन आए थे। Thanks sir, love you sir ji. यहाँ पर बहुत रिव्यू काफ़ी काफ़ी अच्छे देखने को मिल रहे हैं। आप जो जो करवाते हैं आ रहे हैं उसी में से पीटीएस जिंदाबाद यहाँ पर कह रहे हैं बेटा ये। Thank you so much Parmar sir को और आपको भी। बाकी मैं कुछ रिव्यू दिखा रहा हूँ यहाँ पर आपको। कुछ ऐसे इंस्टाग्राम पे मुझसे स्टूडेंट स्टूडेंट जुड़े हैं जो इनका जो है मोटिवेशन इतना लो था, मैंने उसे पर्स, उन, उन लोगों से पर्सनली बात की, मैंने उन्हें समझाया और फिर वो जब एग्जाम दे के आए तो सारा पेपर उन्हें डोज प्लस पीटीएस से देखने को मिला और ये चीज़ की हमें खुशी भी हुई। कल मैं रिव्यू लेके इसलिए नहीं आया था क्योंकि कल मैं थोड़ा सा बिजी था, लेकिन आज परमार सर ने कहा कि आपको बच्चों के साथ इंटरेक्शन करना चाहिए। बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे कि अनुज सर क्यों इंटरेक्शन नहीं कर रहे हैं, तो मैंने फिर आपको इंटरेक्शन किया गाँव में होते हुए भी, ठीक है। चलिए देख लेते हैं बाकी आगे सारे ये रिव्यूज़ हैं। यहाँ पर सर इंग्लिश का पेपर पूरा same to same English dose आया था, एक भी क्वेश्चन मुझ पर मुझ मुझ पर भारी नहीं लगा। Thank you so much sir, आपको और परमार सर को बहुत हेल्प आप दोनों ने, ठीक है। यहाँ पर ऐसे बहुत सारे रिव्यू आपको कितने ही देखने को मिल जाएंगे, मैं दिखाता रहूँगा। चलिए तो यहाँ पर इस वीडियो को यहाँ पर समाप्त करते हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको मैं परमार सर ने बताई हैं इससे पहले वाले वीडियो में, उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। और thanks for इस, इस वीडियो को देखने के लिए। और देखिए सारी चीज़ है कि अभी जिनका अट्ठारह तारीख को एग्जाम है वो बच्चे पूछ रहे हैं कि सर अब हम क्या करें, तो मैं तो इतना ही कहूँगा कि बेटा जो पीटीएस अगर आपने कर रखा है उसे कर लो, प्लस डोज आपने कर रखा है उसे कर लो। फिर तीसरी चीज़ क्या है, जो आपने कर रखा है उसे ज़रूर रिविज़न करो। मैं यहाँ तक कहूँगा कि आपने पीटीएस नहीं पढ़ा है कोई बात नहीं, आप इसे मत करो, लेकिन डोज और जो आपने पढ़ा है उनका रिवीजन करके जाओ बिल्कुल, चाहे वो कहीं से भी आपने किसी भी कंटेंट को फॉलो किया है, हमारे चैनल को फॉलो नहीं किया कोई बात नहीं, जिस भी चैनल को फॉलो किया उस वहाँ वो जो कंटेंट आपने पढ़ा है उसका रिविजन लास्ट टाइम को आप लास्ट टाइम पर आपको करना चाहिए। नया पढ़ने की कोई भी सलाह नहीं दूंगा। चलिए इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। अपना ध्यान रखें, लापरवाही बिल्कुल मत करें पढ़ने में। धन्यवाद।